नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D Animation और 2D Animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे इसके जो हेड हैं उसको कैसे क्रिएट किए थे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इसके जो बॉडी को कैसे क्रिएट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस लेयर के अंदर जाते हैं और यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ पे हम जाते हैं और पेन Tool को सिलेक्ट करते हैं, पी प्रेस करते हैं। इस टाइप से हमने इसको क्रिएट किया। उसके बाद थोड़ा सा मैं मॉडिफाई कर लेता हूँ, यहाँ पे एक्स्ट्रा है तो इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। इस टाइप से हमारा क्रिएट हो गया है। अब इसके हाथ को हम क्रिएट करेंगे। यहाँ से हम न्यू लेयर क्रिएट करते हैं। यहाँ से मैं एक बॉक्स को क्रिएट करता हूँ यहाँ तक। इसमें मैं फील को अभी हटाता हूँ यहाँ से, इसको हम एडिट कर लेते हैं। यहाँ तक, और इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पर। इसको साइड करते हैं और इसमें कलर हम फिल करते हैं। तो कलर जो फिल करेंगे सेम इसका कलर फिल करते हैं। यहाँ से आई ड्रॉपर सेलेक्ट करते हैं और पिक करते हैं, इसमें कलर हम फिल कर देते हैं। और जो इसका बॉडी का कलर है ये, इसका कलर हम ये रखते हैं। इस टाइप से हो गया है। और इसका जो हम आउटलाइन करेंगे, आउटलाइन करेंगे ब्लैक, और इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं।
के अंदर जाते हैं, इस लाइन को मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ, इस लाइन को भी डिलीट करता हूँ। एक यहाँ पे लाइन है, इसको भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा आगे कर लेता हूँ इस टाइप से। अब इसी टाइप से इसके नीचे के पार्ट को क्रिएट करेंगे तो यहाँ से न्यू लेयर करते हैं और पी प्रेस करते हैं। इस टाइप से हो गया है। इसको हम साइड रखते हैं और इसका कलर हम रखेंगे सेम। और इसका जो आउटलाइन है, इसके आउटलाइन को हम करते हैं ब्लैक। इसके भी आउटलाइन को हम ब्लैक कर देते हैं। इसको भी हम ब्लैक करते हैं इस टाइप से। और इसको भी हम यहाँ से राउंड कर लेते हैं इस टाइप से। अब हम क्या करेंगे, इसको हम पूरे को सिलेक्ट करते हैं यहाँ तक और F8 करके सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। और इसी टाइप से इसको भी हम सिंबल में कन्वर्ट कर देते हैं। इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ और इसको भी मैं यहाँ से राउंड कर देता हूँ। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और इसके जो चूड़ी है यहाँ से इसको हम क्रिएट करेंगे तो पी प्रेस करते हैं और इसका कलर हम स्टेप्स करते हैं। इसके मैं थिकनेस को बढ़ाता हूँ थोड़ा सा। इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ इस टाइप से। ये हमारा हाथ क्रिएट हो गया। यहाँ से इसमें लाइन का कलर भी हमको चेंज करना है तो रेड ब्लैक करते हैं। तो ये हमारा हाथ हो गया। इसको हम क्या करते हैं, इसके अंदर जाते हैं, इसको करते हैं कॉपी और यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, पेस्ट कर देते हैं, F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करेंगे। ये हमारा इधर का हाथ हो गया। इसी टाइप से इसके अंदर जाते हैं, यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे न्यू लेयर क्रिएट करके पेस्ट कर देता हूँ और F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। और ये हो गया यहाँ का हाथ। इसको राइट बटन क्लिक करके ट्रांसफॉर्म कर देते हैं इस टाइप से।
ये यहाँ पे हो गया। इसको हम जो है बैक कर देते हैं नीचे की ओर, इसको भी नीचे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो गले को हम क्रिएट करेंगे तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इसका कलर मैं आउटलाइन को ब्लैक करता हूँ और यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करता हूँ। इस बार मैं यहाँ से इस टाइप से हमने क्रिएट कर दिए और इसका जो कलर रखेंगे सेम ये कलर रखेंगे इस टाइप से। और इस बार हम क्या करेंगे, इसका जो कलर है तो इसका बॉडी का कलर भी हम सेम रखेंगे, ये कर दिए। उसके बाद हम क्या करते हैं, इसको हम F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं, इसको हम ऑन करते हैं, इसको भी F8 करके सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। इस दोनों को हम क्या करते हैं, यहाँ पे साइड में रखते हैं यहाँ पर, और यहाँ पे एक लेयर क्रिएट करते हैं यहाँ पे, और जो इसका कलर हम रखते हैं यहाँ से कट कर लेते हैं और यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं और इसको हम रखते हैं यहाँ पर, और इसका कलर जो हम रखेंगे ग्रीन। अब इसको मैं थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेता हूँ, इसको ऊपर करते हैं, इसको इस तरफ करते हैं, इसको हमने इस टाइप से क्रिएट कर दिए। अभी हम क्या करेंगे, इसको भी हम सिंबल में कन्वर्ट करेंगे और ये तीनों लेयर को हम एक साथ रखेंगे, सिंबल में कर दिए। और इस लेयर को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और इस हाथ को मैं रखता हूँ यहाँ पर, इस हाथ को रखता हूँ मैं यहाँ पर, इस लेयर को मैं ऊपर कर देता हूँ। और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, ये हेयर को यहाँ से कट करते हैं और यहाँ पे मैं जाता हूँ, एक न्यू लेयर क्रिएट करता हूँ और यहाँ से मैं पेस्ट करता हूँ।
यहाँ पे हमने इसको क्रिएट कर दिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे हम रख देते हैं। तो इस टाइप से दोस्तों इसके बॉडी को हमने क्रिएट किया है। तो आगे के वीडियो में मैं दिखाऊंगा इसके जो साड़ी को हम कैसे क्रिएट करते हैं लेयर वाइज में। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.